हेलो बच्चों, आप देख रहे हो क्लास टेन मैथ और चैप्टर टू है बच्चों पॉलिनोमियल्स, और इस चैप्टर में exercise2.2 कर रहे हैं हम। तो इससे पहले क्वेश्चन वन हम कर चुके हैं, तो इसमें देखिए क्वेश्चन टू करेंगे हम। तो क्वेश्चन टू में आपके पास है, क्वेश्चन टू में क्या कहता है ये देखिए, ये कहता है कि इसको ठीक कर लेते हैं, ठीक है। तो इसमें आपके पास जो जीरोस दी गई हैं बच्चों, quadratic polynomial each with given number as sum दिया गया है एंड प्रोडक्ट ऑफ जीरोस। तो हमने उसकी quadratic पॉलिनोमियल निकालना है, फाइंड आउट करना है। तो इसका सॉल्यूशन देख लेते हैं। तो सॉल्यूशन में, में देखो क्या आएगा बच्चों। तो इसमें फर्स्ट पार्ट करेंगे पहले हम, तो सम ऑफ जीरोस, तो हम ले, मान लेते हैं let alpha and beta are zeros, are zeros of polynomial, ठीक है। तो हमने अल्फ़ा और बीटा जो हैं ज़ीरोज़ मान, मान लिए हैं पॉलिनोमियल के, जो quadratic पॉलिनोमियल हमें फाइंड आउट करना है तो उसकी ज़ीरोज़ हैं सपोज करो। तो हमें सम दिया गया है और प्रोडक्ट दिया गया है इन ज़ीरोज़ का, यानी अल्फ़ा प्लस बीटा दिया गया है बच्चों, और वो गिवन है माइन, वन अपॉन फोर, और इनकी प्रोडक्ट भी दी गई है अल्फ़ा बीटा, तो ये है माइनस वन के इक्वल बच्चों, ठीक है। तो ये अल्फ़ा प्लस बीटा है और ये अल्फ़ा बीटा है। तो अब हम क्या करते हैं, जो हमारे पास पॉलिनोमियल होता है तो रिक्वायर्ड पॉलिनोमियल जो है, रिक्वायर्ड पॉलिनोमियल, तो रिक्वायर्ड पॉलिनोमियल क्या होगा बच्चों, तो ये आ जाएगा आपके पास, इसका फॉर्मूला होता है x square, x square minus alpha plus beta into x और plus alpha beta, plus alpha beta, यानी x square minus sum of zeros into x plus product of zeros. तो हम लिखेंगे x square minus sum of zeros है हमारे पास alpha plus beta one upon four, तो हम यहाँ वन अपॉन फोर लिख लेंगे और एक्स लिखेंगे बच्चों, और प्लस अल्फ़ा बीटा है बच्चों माइनस वन, ठीक है। तो ये हमने माइनस वन लिख लिया।
अब हम क्या करेंगे, ये नीचे फोर है ना, इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो पूरे पॉलिनोमियल को हम फोर से मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो जब सबको इसको भी फोर से करेंगे, इसको भी इसको भी, तो हमारे पास आ जाएगा फोर एक्स स्क्वायर माइनस, तो जब इसको भी फोर से करेंगे तो ये फोर निचले वाला कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ एक्स रह जाएगा ओनली, और इसको भी फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस फोर आ जाएगा। ठीक है, तो आपके पास ये रिक्वायर्ड पॉलिनोमियल आ चुका है जो आपका आंसर है बच्चों। ठीक है, तो यही आपका रिक्वायर्ड पॉलिनोमियल है आंसर। ऐसे ही अब हम सेकंड पार्ट कर लेते हैं। तो सेकंड पार्ट में देखिए क्या करना है, इसमें भी हम सॉल्यूशन है इसका। ठीक है, तो सॉल्यूशन में क्या होगा बच्चा देखिए, तो हम यही लिखेंगे let alpha beta are zeros of polynomial. तो हम लिख लेते हैं let alpha comma beta are zeros, ठीक है, ऑफ गिवन पॉलिनोमियल। तो सम ऑफ रूट्स या sum of zeros, sum of zeros क्या होता है बच्चों, यानी अल्फा प्लस बीटा। ठीक है, तो ये गिवन है हमारे पास square root two, under root two भी बोल देते हैं इसे। ठीक है, और प्रोडक्ट दी गई है बच्चों, प्रोडक्ट, ठीक है, of zeros. Product of zeros क्या है बच्चों, देखिए वन बाय थ्री दी गई है, तो ये वन बाय थ्री है अल्फा बीटा, तो ये आ जाएगी वन बाय थ्री। ठीक है, अल्फा बीटा क्या आ जाएगी बच्चों, वन बाय थ्री आ जाएगी, तो वन है ये। फिर उसके बाद हम क्या लिखेंगे, पॉलिनोमियल क्या आ जाएगा बच्चों, जो हमें पॉलिनोमियल निकालना है, पॉलिनोमियल, तो पॉलिनोमियल आ जाएगा आपके पास x square minus alpha plus beta, ठीक है, x square minus alpha plus beta, और इसके साथ एक्स लग जाएगा और प्लस अल्फा बीटा यानी मल्टीप्लाई। तो इसमें देखिए आपके पास एक्स स्क्वायर लिख लिया मैंने, minus alpha plus beta क्या है बच्चों, स्क्वायर रूट टू है, तो हम अल्फ़ा प्लस बीटा के स्थान पे अंडर रूट टू लिख लेते हैं एक्स, ठीक है, और प्लस अल्फ़ा बीटा है one by three, alpha beta कितना है वन बाय थ्री, ये देखो alpha beta one by three दिया गया है ये, ठीक है। अब यही आपका, अब ये थ्री नीचे है तो थ्री से इसको सबको मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो आपके पास आ जाएगा बच्चों थ्री एक्स स्क्वायर, यानी जो हमें नीचे होती है ना अगर कोई भी वैल्यू, तो उसी से हम उसको मल्टीप्लाई कर देते हैं ताकि नीचे कोई भी वैल्यू ना रहे, तो हमारा जो क्वेश्चन है वो इजी हो जाता है, आसान हो जाता है। तो देखिए थ्री एक्स आ जाएगा आपके पास, थ्री एक्स स्क्वायर आ जाएगा और minus three under root two x आ जाएगा यहाँ पे, और यहाँ पे क्या आ जाएगा बच्चों, प्लस वन आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपका आंसर आ गया है, रिक्वायर्ड पॉलिनोमियल है आपका आंसर जो आपने निकालना था। तो अब हम ऐसे ही थर्ड पार्ट कर लेते हैं इसका। तो थर्ड पार्ट में देखिए क्या कहता है, तो वैसे ही हम सॉल्यूशन करेंगे इसका। तो सॉल्यूशन में क्या है, ये कहता है कि लेट अल्फ़ा बीटा हम इसके पॉलिनोम जीरोज मान लेते हैं ऐसे ही, ठीक है। Let alpha beta are zeros, ठीक है, अल्फ़ा बीटा क्या है इसके जीरोज हैं। तो सम ऑफ रूट्स या सम ऑफ जीरोज है अल्फ़ा प्लस बीटा, तो ये कितना है गिवन है बच्चों जीरो, और प्रोडक्ट ऑफ जीरोज यानी अल्फ़ा बीटा क्या दिया गया है अल्फ़ा बीटा, तो ये आ जाएगी आपके पास अंडर रूट फाइव, ठीक है, गिवन है ये। तो ये देखिए ज़ीरो है सम और प्रोडक्ट है अंडर रूट फाइव। तो हम लिखेंगे पॉलिनोमियल क्या आ जाएगा आपके पास, पॉलिनोमियल, पॉलिनोमियल क्या आ जाएगा बच्चों, तो ये पॉलिनोमियल होता है, वही फॉर्मूला आपने लिखना है x square minus alpha plus beta ठीक है, और x लिखना है इसके साथ, और क्या लिखना है बच्चों, प्लस अल्फ़ा बीटा। ठीक, अब इनकी वैल्यूज़ हम लिख देते हैं। अल्फ़ा प्लस बीटा की वैल्यू कितनी है, ज़ीरो है, और अल्फ़ा बीटा की वैल्यू अंडर रूट फाइव है, तो यहाँ पे हम इसकी वैल्यू रख देते हैं। तो ये आ जाएगा x square minus alpha plus beta है ज़ीरो और एक्स और प्लस अल्फ़ा बीटा है बच्चों स्क्वायर रूट फाइव। ठीक है, तो हम ज़ीरो इंटू एक्स ज़ीरो ही होता है, तो हमारे पास आ जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस ये प्लस है अंडर रूट फाइव, तो ज़ीरो बीच में ना भी लिखो चाहे तो आपका ये आंसर आ जाएगा। तो यही आपका रिक्वायर्ड पॉलिनोमियल है। ठीक है, तो फर्स्ट सेकंड क्वेश्चन के थ्री पार्ट हमने कर लिए हैं, बाकी क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे बच्चों। Thank you, जय हिंद।